आप लोग अपने फ्रिंड्स के साथ में कहीं पार्क में जाते हो खेलने के लिए ठीक है जैसा कि सभी बच्चे जाते हैं पार्क में खेलने के लिए तो हमको अब देखना है कि आप अपना experience कैसे describe करते हो अब आप बोलना चाहते हो कि मैं और मेरे फ्रेंड्स पार्क गए ठीक है तो आप बोलोगे me and my friends went to the park जब हम पार्क में पहुँचे तो हमने वहाँ पर बहुत सारे plants, trees और different colorful flowers देखे पार्क में जाते हैं तो यह सारी चीजे होती है है ना तो आप बोलोगे when we reached there we saw many different plants, trees, different colorful flowers ठीक अब आपको कहना चाहते हो कि हमने वहाँ पर बहुत सारे swings भी देखे and now we also saw there are different types of swings ठीक है swings बोलते हैं जूले को अब आपको बोलना है कि वहाँ पर चाहकर हमने पहले soccer means football खेला और फिर हमने खुब सारे जूले जूले अपने friends के साथ में तो first we played soccer then we rode on swings उसके बाद हमने क्या क्या स्विंग पर चूले जूले understood now all of you? now अब आपने कहा कि हमने वहाँ पर क्या देखा एक ice cream stall ठीक है तो then we saw an ice cream stall in front of the park in front of the park मतलब park के सामने हमने एक ice cream stall देखा तो then we saw an ice cream stall in front of the park अब जब आप लोगों ने ice cream parlor देखा तो क्या थारे friends आपके एकदम से दौल करके जाने लगे है ना तो then me and my friends ran towards the stall ठीक है stall की तरफ आप और आपके friends दौल कर जाने लगे अब फिर क्या किया आप लोगों ने वहाँ जाएके and ate our favorite ice cream और हम सब लोगों ने अपनी favorite favorite ice cream वहाँ पर खाई और उसके बाद आप लोगों क्या हुआ अपने घर वापस आ गये then we come back to our home तो फिर उसके बाद आप लोगों ने क्या किया आप सब लोग अपने घर वापस आ गये तो ठीक है ऐसे ही आप लोग और भी topics लोगे और घर पर practice करोगे कि हमको कैसे बोलना है ठीक है तो all of you choose any topic as you wish and try to express your views or explain it in English ask your parents to help you means आप लोग कोई भी topic चूज करोगे और उस पर अपने views और अपने feelings को express करोगे English में और अपने parents की help भी आप साथ में ले सकते हो ठीक है so all of you understood ओके नो थेंक यू बाबाई सी यू अगी यूयत्ach बादा दटेशा पाल और अपने, तो रसाणी कोड़ाई ukandy